तो इस वीडियो में हम लोग दो ऐसे ऑप्शंस ट्रेडिंग के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट जो ऑप्शंस ट्रेडिंग हम लोग बात करने जा रहे हैं उसका नाम है निफ्टी ऑप्शंस एंड इसका जो एक्सपायरी डेट है दोस्तों 29 सितंबर को रखा गया है। एंड इसका जो टारगेट है, मतलब इसका जो 17,900 का कॉल ऑप्शंस हम लोग सिलेक्ट किया है। एंड इसका अभी प्राइस चल रहा है one hundred fifty nine rupees ninety five पैसा। एंड इसका जो टारगेट है दोस्तों, इसका टारगेट है 280 रुपीज़ का। आप टारगेट इसको बना के चलिए 280 रुपीज़। इसका एक्सपायरी डेट है 29 सितंबर, ये ज़रूर आपको याद रखना पड़ेगा। एंड इसका 17,900 निफ्टी का आप बुलिश हो कि अभी जो निफ्टी का प्राइस है तो उससे आप बुलिश हो कि हाँ ये निफ्टी 17,900 तक जाएगा, इसीलिए आपको कॉल ऑप्शन आपको बाय करना है। यहाँ पे देखिए जो आज दिन भर में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने के लिए मिला, 150 रुपीज़ से 233 रुपीज़ तक चला गया था, काफ़ी वोलाटाइल रहा। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा ओपन पोजीशन भी हम लोगों को देखने के लिए, वॉल्यूम वाइज काफ़ी शानदार वॉल्यूम भी आज देखने के लिए मिला। ओपन इंटरेस्ट आप देख सकते हो, ओपन इंटरेस्ट में भी काफ़ी अच्छा ज़्यादा अच्छा खासा नंबर हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। तो कल एक लास्ट दिन है इस हफ्ते का, क्योंकि फ्राइडे मोस्टली मार्केट ज़्यादा वोलाटिलिटी रहता है, तो कल अगर बढ़ता है तो और भी इस, इसका जो प्रीमियम है वो भी बढ़ेगा। और 29 सितंबर का टारगेट है इस प्राइस में जाने के लिए, 17,900 निफ्टी का पहुंचने का यही टारगेट है। और जिस तरफ seventeen hundred nineteen, seventeen thousand nine hundred तरफ जाएगा निफ्टी, उसी तरह आपका जो प्रीमियम वैल्यू है वो भी इंक्रीज होते हुए आपको नज़र आएगा। तो 280 इसका टारगेट है दोस्तों। एंड स्टॉप लॉस भी ज़रूर मेंटेन करके चलिएगा। स्टॉप लॉस है इस करंट लेवल में आप खरीद सकते हो, स्टॉप लॉस है 130 का, आप स्टॉप लॉस लगा के चलिए, ठीक है। जिन्होंने ऑलरेडी ख़रीदा है वो वेट कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी आपके पास 29 सितंबर का डेट है। तो कॉल ऑप्शन में लगा के इसको पुट कीजिए। आपका अगर मैं ग्राफ्स दिखा दूं कि इसका दिन भर में आज कैसे परफॉर्मेंस रहा, आप यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा वोलाटाइल था। यहाँ पे एक टाइम में ये ऐसा था कि बहुत ही ज़्यादा 233 तक लेवल में पहुँच गया था, यहाँ पर आप देख सकते हो। एंड उसके बाद मार्केट थोड़ा सा डाउनफॉल हुआ है, जो पोस्ट लंच सेशन के बाद 2 बजे के बाद वहाँ पे मार्केट में गिरावट देखने के लिए मिला है। तो इस करंट लेवल में आप बाई कर सकते हैं, 280 इसका टारगेट है। फिर से मैं दोबारा बोलना चाहूँगा, बट स्टॉप लॉस ज़रूर रखें 120 का। एंड इसमें 17,000 निफ्टी का 17,900 इसका टारगेट है। तो जैसे निफ्टी 17,900 तक पहुंचेगा उसी तरह आपका जो यहाँ पे जो इसका प्रीमियम अमाउंट है ये भी बढ़ेगा। तो जितना प्रीमियम अमाउंट आपका बढ़ेगा उतना ही आपका एक एक लॉट में आपके लिए मुनाफा है। तो एक एक लॉट में 50 क्वांटिटी का आता है, तो आप उसी हिसाब से आप जितना आपके पास पैसा है मार्जिन में तो आपको बहुत सारा फैसिलिटीज भी मिलेगा। Hdfc securities से ज़्यादा आप लॉट खरीद सकते हैं एंड ज़्यादा मुनाफा कर सकते हैं। इसके इस इसके मामले में जो जितना भी कमेंट है, आपके क्वेरी है, कमेंट सेक्शन में बताइए। मिलते हैं ऐसी informative videos के साथ नेक्स्ट वीडियो में।